Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हमारे पास है रेनॉल्ट डस्टर, जिसको हम फुल बॉडी रैप करने वाले हैं। इस गाड़ी पर एक मेजर इशू है इसका क्लियर कोट। कस्टमर ने ये गाड़ी सेकेंड हैंड ख़रीदी थी, उनको आइडिया नहीं था कि इसके आठ से नौ पैनल्स रीपेंटेड हैं। रीपेंटेड पैनल्स इम्प्रॉपर पेंटिंग के कारण ऊपर का टॉप क्लियर कोट अब फट रहा है। तो इस प्रोजेक्ट पे सबसे मेजर इशू पहले रेक्टिफाई करना हमारे लिए यही होगा। पहले हमने सोचा कि जहाँ जहाँ पर क्लियर कोट फट रहा है वहाँ पर पुट्टी फिलिंग कर देंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, पर फिर हमने नोटिस किया कि वॉशिंग में भी इसका क्लियर कोट फट के निकल रहा है, इवन वॉशिंग के प्रेशर से उड़ जा रहा है। तो जैसा कि आप देख सक रहे हैं, यहाँ पर हमने एक छोटे रैप के पीस के साथ डेमो किया है। डेमो पीस बिठाने के बाद भी जहाँ पर क्लियर कोट में जो लाइन जा रही है, जो डिफरेंस है, वो दिख के आ रहा है। तो इसका एक ही सोल्यूशन है, हमको ये इन पैनल्स पर से क्लियर कोट कम्प्लीटली हटाना पड़ेगा। ये नॉर्मल प्रोसेस नहीं है, रैपिंग से पहले ऐसा नहीं किया जाता है, पर क्योंकि इस गाड़ी पर ये कॉम्प्लिकेशंस हैं इसलिए हम ये करके लेंगे। नॉर्मली रैपिंग के प्रोसेस में जहाँ छोटे मोटे एंडुलेशंस होते हैं उन पे फिलर यूज़ किया जाता है और उसके बाद सीधा रैप चढ़ाया जाता है। पर इस गाड़ी पर जो जो पैनल रीपेंटेड थे हमने प्रॉपरली पूरा ऊपर का क्लियर कोट स्क्रेप करके लिया। मैं दोबारा बताना चाहूँगा कि अगर अच्छे से रीपेंट किया होगा तो स्क्रेपर यूज़ करने से इस तरीके से टॉप क्लियर कोट नहीं निकलता है, और यूजुअली किसी भी गाड़ी पर स्क्रेपर यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है रैप करने से पहले। क्लियर कोट स्क्रेप हो जाने के बाद अब अनइवननेस ख़त्म हो चुकी है, तो अब हम इस पर सैंडिंग करके ले रहे हैं ताकि ये सरफेस स्मूथ हो जाए और जब इसके ऊपर रैप बिठाया जाए तो रैप के पीछे कुछ भी लाइन या किसी भी तरीके के निशान ना दिखें। अगला स्टेप गाड़ी पर से माइनर डेंट्स हटाने के लिए पुट्टी फिलिंग का रहेगा। पुट्टी फिलिंग हो जाने के बाद सरफेस पे कोई भी एंडुलेशन नहीं रहेगा। इसके बाद सारे फिटिंग्स खोल के हम रैपिंग का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। गाड़ी के जो अलॉय व्हील्स थे जो सिल्वर कलर में थे उनको भी हमने ग्लॉस ब्लैक में पेंट करके लिया है। तो चलिए अब रैप का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं।
चुका है। एज अ फाइनल स्टेप अब हमने इसको crystal shield ceramic wax apply करके लिया है। ये इसको यूवी प्रोटेक्शन भी देगा और इसका शीन एंड ग्लॉस थोड़ा और बेहतर कर देगा। गाड़ी का पूरा लुक अब नया हो चुका है, एक्सेप्ट इसके जो प्लास्टिक ट्रिम्स हैं, जिन्हें ब्लैक प्लास्टिक पार्ट्स जो रहते हैं वो थोड़े फेडेड दिख रहे हैं। उसके लिए मेड इन यू एस से सोल्यूशन फिनिश प्लास्टिक डाई आता है, वो अप्लाई करने से ये सब प्लास्टिक का फिनिश एकदम नया जैसा हो जाएगा।